इस्जय नोट्स आज की इस वीडियो में हम जानेंगे नेशनल और्गनियशन इस्पल्व इन वाइलं लाइफ कंजरवेशन मैं कौन कौन सान्कीन अगर यह लोग में ना आ है तो इसमें कुछ organization है जैसे कि IOCN, Red Databook, WWF and WWF in India यह 4 topic आपका short note में पूछा जाता है तो चलिए जानते है इसमें बोला जा रहा है कि wildlife क्या करता है इसमें बोला जा रहा है कि wildlife अपने natural habitat में मतलब रहने वाले अस्थान में Plant और Animal के water, Non-Cultivated species को रिफर करता है, Un Cultivated species का मतलब एक तरह का accursed species मतलब कि उस तरह के plants की animals के species को बचाना चाहिये उसको यह refers करता है wildlife मतलब कि हैपिटेट में रहने वाले plant और प्लानट और एनिमंज को यह refers करता है wildlife management refers to the protection had Preservation, Perpugation and Judicious Control of Population of Rare Spaces of Plants and Animals in Their Natural Habitat. बोला जा रहा है कि Wildlife Management, Plants और एनिमल के Rare Spaces को उनके Natural Habitat में Population को बचाने या फिर बोल सकते हैं बनाए रखने का काम करता है. Organization involved in Wildlife Conservation. Organization का मतलब होता है कि एक तरह का संगठन बोल सकता है. Organization को हिन्दी में संगठन बोला जाता है. को करने के लिए लोगों के द्वारा बनाएगे ग्रूप को organization कह सकते हैं. A number of bodies and organization are put in wildlife management. They are followed. Wildlife management को करने के लिए बहुत सारे organization या फिर नमबर of bodies को put किया गया है. मतलब इसको manage करने के लिए wildlife को. कौन कौन से तो पहला IUCN हो गया, second WWF, third WWF India, fourth Wildlife Preservation Society of India, fifth state boards for wildlife, sixth red data book, national wildlife, action plan. इट हो गया Indian board for wildlife. इसमें बोला जाल है national organization. मतलब हम लोग पूरे world में organization है, लेकिन हम लोग को बस national पढ़ना है, मतलब हम लोग को बस India के organization के बारे में पढ़ना है. तिसलिए eight जितने विए सब इंडिया के organization है. फर्स्ट IUCN, IUCN stands for International Union for Conservation of Nature and Natural Resources. क्या होता है, IUCN का full firm क्या होता है, तो I का मतलब इंटरनेशनल, U का मतलब इंडियान for Conservation of Nature and Natural Resources. इट इस इस्टेबलिश इन 1948, ये कब इस्थापित हुआ था? तो ये 1948 में इस्थापित हुआ था, कहां तो फ्रांस में हुआ था. मतलब 5 अक्टूबर, फ्रांस में 1948 को IUCN इस्थापित हुआ था. इट इस इन इंडिपेंडेंडेंट इंटरनेशनल एजनसे, ये पूरी तरह से खुले है, मतलब जैसे बोल सकते हैं, इंडिपेंडेंडेंट है, है ना, इंटरनेशनल एजनसी है, मतलब वाइल लाइफ प्रोटेक्शन को बचाने के लिए एक तरह का ये इंटरनेशनल एजनसी है, इट कॉन्वेंसे जैनरल एसेंबली एबरी थडियर, ये क्या करता है, कि हर तीसरे साल क्या करता है, एक तरह का आम सभा बुलाता है, इसको बचाने की कोशिस करना, यही इसका मैन अबजेक्टिव है, इसको बचाने एक तरह काम को मैं किसी नेशर में, अगर किसी नेचर में जिसी हेबिट में अगर इन्डेर मजटेस खतम होने के कागार पर और मतलग किसी तरह का जोत तो एक तरह की फंड उठाता है मतलग पैसा का कॉलक्शन करके उस चीज को बचाने के लिए वह हैल्प करता है यह सबसे पहली बाइं इस्टेबलिस्ट कहा ववा था तो 1961 पस्विज़ लैंड में हो था इंक्लूडिंग इंडिया यह मेंबर्शिप में इसमें मिला हुआ है इसमें इंडिया भी सामिल है इसका नाम बदल के वर्ल्ड वाइड फंड कर दिया गया किसके लिए तो नेचर के लिए मतना नेचर को बचाने के लिए लिया गया फंड पूरे वर्ल्ड से है ना इसका नाम यह बदल दिया गया थर्ड वर WWF इंडिया, WWF इंडिया was founded in 1969, यह कब founded हुआ, तो 1969 में यह founded हुआ, its headquarter in Mumbai, इसका headquarter जो है वो मुंबई में इस्तित है, its main aim are conservation, education and research, इसका main aim है कि conservation सरक्षन देना, यह तरह का सिक्षा देना और research पर काम करना, Some of the important project undertaken and supported for WWF इंडिया, इसके द्वारा किया गया, एक important या फिर लिया गया प्रोजेक्ट है, फिर अंडमान pig study, crocodile breeding project, यह मतलतना बहुत सारे सपोर्ट किया है, बहुत सारे प्रोजेक्ट को इसने सपोर्ट किया है, WWF इंडिया ने, लेकिन मैं बस दो कहीं बता रही हूँ, आ सब्सक्राइब वाइड लाइफ लवर इन दहरादुन in 1958, voluntary organization का मतब होता है कि एक तरह का लोगों की द्वारा बनाया गया group, मतब होता है कि सपोर्ज अगर किसी एरिया में, मतब कुछ लोगों को बहुत सा, मतब अनिमल बहुत ही अच्छ लगता है, तो उलुग अपना group ब volunteer organization founded by wildlife lover in दहरादुन in 1958, ये एक तरह का wildlife lover के दवारा बनायेगे एक organization है, ये कहा है तो दहरादुन में, कब हुआ तो 1958 में, it is a member of IUCN, ये IUCN का भी member है, कौन तो wildlife preservation society of India, its major aim is to promote interest in wildlife, क्या करता है, इसका major aim है कि लोगों को ये बताना, ये जागरुक कराना कि wildlife कितना अच्छा है, ये उसमें interest दिखाने के लिए ये जागरुक कराता है, लोगों को, state board for wildlife, इसको short name हम लोग SBWL भी बोल सकते हैं, it is consecuted at all states in India, ये हर एक राज में ये इस्तीत है, it does the same function as the IBWL but at the state level, ये क्या था है, ये same function करता है, आयू, मतलब नहीं, ये same function करता है, लेकिन अपने-अप काम करता है, is celebrate wildlife week in the first week of October every year with the aim to educate people on wildlife, ये जो state board for wildlife है, ये क्या होता है, ये अक्टूबर के first week में ये मनाया जाता है, celebrate क्या जाता है wildlife को लेकर, है ना, और क्या होता है, कि इसका aim ही है कि people को, मतलब लोगों को बताना कि wildlife कितना अच्छा है, wildlife के बारे में, जंगली जीवन के बारे में बताना लोगों को, और मनाया जाता है, अक्टूबर के first week में, उसके बारे डेटा बुक, ये बहुत ही important है, ये आपका short note में पूछा जाता है, रेट डेटा बुक क्या होता है, जैसा कि आप बुक सही जानते है, बुक का मतलब बुक में क्या होता है, जैसा कि all endangered animals and plant in the country, RDB क्या बताता है, रेट डेटा बुक ही सही पता चलता है, ये क्या करता है, ये complete list देता है कि कितने सारे अनिमल endangered category में है, कौन डेंजर category में है, कौन से country में, कौन सा spaces खत्म होने को है, प्लांट खत्म होने को है, हर तरह का knowledge ये RDB देता है, about 253 species of animal and about 2000 species of plant are reported to be endangered, RDB ने बताया है, रेट डेटा बुक ने बताया है, कि लगभग 253 species animals के, वो endangered species में है, उसके बाद 2000 species plant के, वो भी endangered species, endangered का मतलब होता है कि अब वो खत्म होने वाले हैं, है ना, उसका मतलब इसका मतलब रही होता है, the book was based on research conducted between 1961 and 1964 by biologist in Russia, ये बुक जो है, एक तरह का research के थ्रू ये बताता है, मतलब होता है कि जगा जगा research करवाता है, कब तो between 1961 and 1964 के research के basis पर बताया गया है, कि 253 species animal का, वो endangered है और 2000 species plant के, वो endangered species है, किसके द्वारा तो रसिया के biologist के द्वारा ये बनाया गया था, फिर नेशनल wildlife action plan, है ना, इसको short में NWAP, यहाँ पर national wildlife action plan है, The NWAP was constituted in 1983, कब यह लाए गया था, कब यह गठित हुआ था, तो 1983 में इसका गठित किया गया था, Under this plan, the protected area is proposed to be increased to cover 4% of geographical area as against 3% of prison, क्या होता है कि अभी क्या तो protected area को बढाने के purpose से, यह national wildlife action plan काम करता है, बढ़ा होता है कि एक geographical area में अगर हम लोग देखने जाए तो बहुत ही कम चगह को wildlife के लिए दिया गया है, तो उसी को plan किया गया है कि नहीं wildlife के लिए एक जगह होता है नहीं उसका बढ़ाया जाए, Indian word for wildlife, इसको short में क्या बोलेंगे तो IBWL, IBWL is consecrated in 1952, यह कब गठित किया गया है, तो 1952 में गठित किया गया था, इसको क्युँ गठित किया गया है, तो इसको एक तारह का बढ़ को, अधिकतो बड को बचाने के लिए इसको गठित किया गया था इस ओरало के जेओलोजी कर गार्डन को, पार्क को कंट्री में बचाने के लिए, इस तरह के, इस तरह के Indian word for wildlife को और्गनेशन को इन्भर्व मतलब गठित किया गया था कि हां हम उस बर्ड को मतलब एक तरह का बर्ड को हम लोग बचाने का कोशिस के यह में इसको बनाया गया था कब तो 1952 में बनाया गया था